Hello friends, welcome back to my channel Shyna Goyal. So friends, I hope आप सभी फिट एंड फाइन होंगे, हेल्दी होंगे friends. So today we are going to continue our mathematics series और आज हम कंप्लीट सीरीज में एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करने वाले हैं जो प्रीवियस पेपर्स में आए हुए हैं या फिर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं। सो, देखिए प्रीवियस सेशन के जो हमने होमवर्क आपको असाइन किया था एमसीक्यूज का, वो हम इस वीडियो की एंड में उसके आंसर्स भी बताएंगे और डिस्कस भी किया जाएगा वो। सो, अभी फ़िलहाल हम ये सेशन अपना स्टार्ट करते हैं। Starting with the first question of this series, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। And aeroplane moves towards south direction from port six kilometre. ठीक है, सब समझ लेते हैं कि जो पोर्ट है वो यहाँ पर है और साउथ डायरेक्शन किधर है। देखिए डायरेक्शंस किस तरह से होती हैं, ये डायरेक्शंस होती है। आपको ये पता है ईस्ट और वेस्ट में कंफ्यूज नहीं होना। ईस्ट अगर आप बोर्ड पे बना रहे हो कुछ भी है ना, तो वो आपकी राइट साइड को आएगी और वेस्ट आएगी आपकी लेफ्ट साइड को। तो यहाँ पर पोर्ट है, साउथ की तरफ कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, सिक्स किलोमीटर। ठीक है, ये पोर्ट है। Then then it stops after pacing eight kilometres towards eastern direction. अब यहाँ पर खड़ा है तो ईस्टर्न डायरेक्शन किस तरफ है, इस तरफ। तो इस तरफ डिस्टेंस ट्रेवल किया एट किलोमीटर, इधर किया सिक्स किलोमीटर। तो क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, how much distance shall be covered by aeroplane from the covered by the aeroplane from port. अब पूछा क्या गया है कि ये डिस्टेंस कितना होगा। ठीक है, इसको हम ए बी सी एक तरह की ट्रायंगल बन गई हमारी ये। ठीक है, तो हमें पता है ये क्या है, हाइपोटेन्यूज, ये क्या है बेस और ये है हाइट। ठीक है, परपेंडिकुलर कह लीजिए एच तो यहाँ पर हाइपोटेन्यूज का है। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है, hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square. तो यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारा हाइपोटेन्यूज, जो हमको डिस्टेंस चाहिए, perpendicular six square plus eight square, इसका स्क्वायर रूट, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर हटा दिया तो इधर क्या हो गया, स्क्वायर रूट। ये कितना आ गया, thirty six plus sixty four under root of hundred. तो इसका स्क्वायर रूट हमारे पास हाइपोटेन्यूज कितना आ गया, टेन। समझ में आ गया। तो हमारी ऑप्शन ए टेन किलोमीटर क्या है, करेक्ट आंसर। इजी है, समझ में आ गया बच्चों ये क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिए, देखिए क्वेश्चन करने से पहले मैं आपको एक फॉर्मूला बताना चाहती हूँ। कहीं भी स्पीड, डिस्टेंस, टाइम इस तरह का क्वेश्चन आता है तो स्पीड या या फिर आप इसको वेलोसिटी कह सकते हैं, स्पीड या velocity is equal to distance upon time. ठीक है, तो इसकी डायमेंशन क्या होगी, मीटर पर सेकेंड या फिर जो भी आपको इसकी डायमेंशन दी होगी। ठीक है, किलोमीटर पर आवर होती है या फिर मीटर पर सेकेंड होती है। ठीक है, इसके साथ साथ अगर जैसे हमारा क्वेश्चन है, चलिए क्वेश्चन देखते हैं, फिर मैं आपको साथ एक और फॉर्मूला डिस्कस करूंगी। A train 230 metre long is running at a speed of 48 kilometre per hour. अब ट्रेन है L1, length of first train कितनी है 230 मीटर, कितनी स्पीड से जा रही है, velocity 1 that is 48 kilometre per hour. अब देखिए ये चीज़ तक ध्यान रखिए कि जो डायमेंशन लेंथ की है वही डायमेंशन स्पीड में होनी चाहिए, वेलोसिटी में। यहाँ पर मीटर है, यहाँ पर किलोमीटर पर आवर है। अगर किलोमीटर पर आवर को हमने मीटर पर सेकंड में चेंज करना है तो हम जो नंबर दिया हुआ है ना वेलोसिटी का, उसको सिंपली फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, मीटर पर सेकंड। इसी तरह से हमें सेकंड ट्रेन की जो लेंथ है वो क्या दी हुई है, 280 मीटर, और जो वेलोसिटी है, इसकी स्पीड है सेकंड ट्रेन की, वो हमको दी है 60 किलोमीटर पर आवर। इसको फिर हम क्या करेंगे, 60 मल्टीप्लाई बाय 5 एंड 18। देखिए ये जो 5 एंड 18 है ना, ये किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट किया, फिर आवर को सेकंड्स में कन्वर्ट किया और उसको सॉल्व करके ये आंसर आया हुआ है। क्लियर? ये कोई ऐसे नहीं है कि फॉर्मूला बना है, ये इन चीज़ों को सॉल्व करके ही आया हुआ है। तो ये क्या बन गया, मीटर पर सेकंड। अब क्वेश्चन में हमें क्या पूछा है, the time taken by them to cross each other. ठीक है, दोनों ट्रेन्स क्या है, बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन से आ रही हैं, रनिंग अपनी स्पीड दी हुई है, तो टाइम कितना लगेगा दोनों ट्रेन्स को एक दूसरे से क्रॉस करने के लिए। अब इसका एक स्पेशल फॉर्मूला होता है कि टाइम कितना लगता है दोनों ट्रेन्स की जितनी लेंथ है, ये ट्रेन भी हो सकता है या आपको कोई लंबी सी बस के बारे में कुछ भी दे दें जिसके आपको लेंथ भी दी है, स्पीड भी दी है। ठीक है, आपने टाइम फाइंड आउट करना है तो उसका फॉर्मूला होता है दोनों की लेंथ को प्लस कर दीजिए, दोनों की स्पीड को प्लस कर दीजिए और डिवाइड कर दें, ये इसका फॉर्मूला होता है। ठीक है, तो फॉर्मूला में हम अगर वैल्यू पुट करें L one plus L two, ये आ गया हमारे पास 510, और V one plus V two, इसमें क्या कॉमन है फाइव बाई एटीन, तो 48 प्लस सिक्सटी फाइव ऊपर 18 चला जाएगा, तो इसको आप अगर सॉल्व करेंगे तो आपके पास आ जाएगा टी कितना आ जाएगा 17। क्या आएगा यहाँ पे, सेकेंड्स आएगा, क्योंकि हम डायमेंशन सॉरी ये यूनिट कौन सी यूज कर रहे हैं, मीटर पर सेकेंड, तो आंसर भी किस में आएगा, सेकेंड्स में आएगा। कई बार क्वेश्चन में आपको कंफ्यूज करने के लिए कुछ लिख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर तो सिंपली इन्होंने बताया हुआ है इन सेकेंड्स कितना आएगा, सो ऑप्शन डी क्या है हमारा करेक्ट आंसर। ये फॉर्मूला आप नोट डाउन कर लीजिए क्योंकि डिस्टेंस अपॉन टाइम वो तो सभी बच्चों को पता है, लेकिन अगर आपको लेंथ दी हुई है ट्रेन की, ठीक है, तो आपको टाइम कैलकुलेट करना है, तो आपको दोनों की लेंथ को प्लस करना है, फिर डिवाइड करना है with the sum of the speeds of the two trains, ठीक है। ये फॉर्मूला नोट डाउन कर लीजिए। क्लियर हो गया ये क्वेश्चन। देखते हैं अब हम हमारा next question. Question number three आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। X Y Z took a car on rent and used it for nine, twelve and fourteen hours, ठीक है। एक्स वाई जेड ये तीन कोई भी पर्सन्स हैं, ठीक है, इन्होंने कार रेंट पर ली और कितने घंटे के लिए यूज़ किया, एक्स ने यूज़ किया नाइन के लिए, वाई ने यूज़ किया ट्वेल्व के लिए एंड जेड ने कितने घंटों के लिए यूज़ किया, फोर्टीन आवर्स के लिए यूज़ किया। उन्होंने पे कितना किया इसके लिए, वन जीरो फाइव जीरो, ठीक है। अमाउंट कितनी पे की, टोटल अमाउंट है ये वन जीरो फाइव जीरो रुपीज़, इतनी टोटल अमाउंट पे की तीनों ने, ठीक है। अब इन्होंने पूछा है कि the amount of rent charged in rupees paid by Y. अब हमने कैलकुलेट करना है कि वाई ने कितने रुपीस पे किए, ये क्या है, इन तीनों ने मिलकर पे किए। अब हम पहले देखते हैं कि कितने आवर्स टोटल हैं। टोटल आवर्स कितने हो गए, थर्टी फाइव आवर्स हो गए, तो पैंतीस घंटे का इतना चार्ज हुआ है। अगर हम एक घंटे का निकालें तो क्या आ जाएगा, one zero five zero divided by thirty five. अब हमने निकालने किसके हैं, वाई के। वाई ने कितने घंटे गाड़ी चलाई, बारह घंटे, तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम ट्वेल्व से। समझ में आ गया। ये अमाउंट कितनी हुई, एक घंटे का कितना चार्ज बनता है, कितने पैसे एक घंटे के लगते हैं, एक घंटे के इतने लगते हैं तो बारह घंटे के कितने लगेंगे, इतने। तो इसका अगर आप सॉल्व कर देंगे तो आपके पास आ जाएगा थ्री सिक्सटी रुपीज़। वाई ने कितने पे किए, three sixty rupees. So option D क्या है, करेक्ट आंसर। क्लियर हो गया। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, देखिए फॉर्मूला आना चाहिए, थोड़ा लॉजिक आपको पता होना चाहिए। ये आप देख सकते हैं सभी क्वेश्चंस वो मैं डिस्कस कर रही हूँ जो पीटेट के पेपर में प्रीवियस ईयर्स में आए हुए हैं। अब देखिए क्वेश्चंस का लेवल किस तरह का है, और अगर आपको फॉर्मूला पता है, कंसेप्ट पता है, तो आप कितना जल्दी उस चीज़ को एक्यूरेटली अटेम्प्ट कर सकते हैं। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number four, a number is greater than three but less than eight. कोई नंबर है सपोज एक्स, ये तीन से तो बड़ा है लेकिन एट से छोटा है, ठीक है। इसके बीच में कौन से नंबर्स आ जाएंगे, वन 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 हम देखते हैं, थ्री और एट इंक्लूडेड नहीं है, इससे बड़ा है उसके इक्वल नहीं है, तो इसके बीच में कौन से नंबर्स आते हैं, फोर फाइव सिक्स सेवन, ये चार नंबर्स आते हैं। नेक्स्ट हमें क्या कहा है, Also it is greater than six बस बट लेस देन टेन। छः से बड़ा है, टेन से छोटा है, तो कौन से नंबर्स आते हैं? Seven, eight, nine. इन्होंने पूछा है कि ये नंबर कौन सा है। अब इन सभी में से कॉमन नंबर कौन सा आ रहा है? सेवन। सो हमारा आंसर क्या है? Answer is seven, that is option C. Easy है बिल्कुल। अब नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव देखिए, you can see here, if twenty four x ऊपर बार, इसका बार का मीनिंग क्या होता है कि ये जो टर्म है ना, जो ये इसको बार बोलते हैं, जो ऊपर नंबर के लाइन लगा देते हैं, it means इस बार के नीचे जितने भी नंबर्स हैं ना वो रिपीट होंगे, यानी कि two four x, two four x, इस तरह से ये नंबर चलता जाएगा एंड सो ऑन, ठीक है, अनएंडिंग, टर्मिनेटिंग नंबर नहीं है ये। अब इन्होंने बोला कि ये क्या है, मल्टीपल है नाइन का, जहां पर x एक डिजिट है, तो x क्या होगा कि ये नाइन का मल्टीपल हो। अब हमने नाइन का डिविजिबिलिटी रूल क्या किया था कि अगर डिजिट्स का सम इक्वल टू नाइन हो जाए, ठीक है, या फिर डिविजिबल बाय नाइन हो जाए, तो वो नंबर क्या होता है, डिविजिबल बाय नाइन होगा, ठीक है। तो अब टू प्लस फोर सिक्स, सिक्स में हम कितने ऐड करें कि वो नाइन बन जाए, थ्री ऐड करेंगे ना, तो यहाँ पर थ्री कर दिए, यहाँ पर थ्री, कितनी मर्जी करी जाओ, तो ये नाइन के मल्टीपल्स बन रहे हैं। It means x की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, थ्री होनी चाहिए। कोई और वैल्यू पुट करके देखो, थ्री के बजाय अगर आप सिक्स पुट कर देंगे, six plus four ten plus two twelve, क्या ट्वेल्व नाइन से डिवाइड हो रहा है? नहीं हो रहा, तो यहाँ पर थ्री ही आएगा और कोई भी नंबर नहीं आएगा। सो ऑप्शन बी हमारा क्या है यहाँ पर, करेक्ट आंसर। क्लियर हो गई ये चीज। बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number six, choose the number which is different from others. अब देखिए आपके सामने नंबर्स हैं eight, sixty four, one twenty five and twenty eight. अब कौन सा नंबर डिफरेंट है, तो एक लॉजिक बनता होगा। एट को हम क्या लिख सकते हैं, टू का क्यूब, टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, ये क्या है, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर ज़ा सिक्सटी फोर, फोर का क्यूब। ये नंबर क्या है, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव, फाइव का क्यूब। लेकिन जो ट्वेंटी एट है ये किसी भी नंबर का क्यूब नहीं है, तो ट्वेंटी एट हमारा यहाँ पर ऑड मैन आउट हम कहते हैं। रीजनिंग में भी हम इस तरह के क्वेश्चंस करते हैं, find the odd man out या फिर which is the stranger one, ठीक है। तो ट्वेंटी एट हमारा क्या है यहाँ पर आंसर, ऑप्शन डी। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन देखिए, from the following which is the presentation of nth term. समझ लीजिए वेयर सीरीज हमें दी हुई है five Eight, thirteen, twenty and so on. हमने फाइंड क्या करना है कि अगर हम इसकी एनथ टर्म फाइंड आउट करेंगे ना तो उसको किस तरह से लिखेंगे। जैसे हमने इवन टर्म्स में क्या लिखा था कि अगर एनथ टर्म क्या होगी टू एन, एनथ टर्म क्या होगी टू एन, उसी तरह से इस सीरीज में ये पूछ रहे हैं कि एनथ टर्म को आप किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। आप ऑप्शंस देखिए, ठीक है, ऑप्शन में आपको ना वैल्यू पुट करके देखनी होती है। तो सबसे पहले आपको जज करना है, पहले दो नंबर से ही आपको पता लग जाएगा कि कौन सी ऑप्शन करेक्ट है। तो अगर हम मैं ऑप्शन सी की बात करूं एन स्क्वायर प्लस फोर, तो एन की वैल्यू अगर मैं वन पुट कर दूं यहाँ पर क्या आ जाएगा, one square plus four is equal to five. अगर एन की वैल्यू टू पुट कर दूं तो क्या आ जाएगा, फोर प्लस फोर एट आ रहा है ये। एन की वैल्यू अगर थ्री पुट कर दें, थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस फोर कितना आ गया थर्टीन। It means ये जो ऑप्शन है एन स्क्वायर प्लस फोर ये एनथ टर्म को डिनोट कर रही है। सो, हमारी ऑप्शन सी क्या है, करेक्ट आंसर यहाँ पर। क्लियर है। ये देखिए हिट एंड ट्रायल मेथड होता है, लेकिन आपको हिट एंड ट्रायल भी ऐसे नहीं है कि चारों पर आप हिट एंड ट्रायल कर रहे हैं, तो आपकी जजमेंट होनी चाहिए कि कौन सी ऑप्शन सही हो सकती है, इसमें वैल्यू पुट करके देखनी पड़ेगी। ये क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number eight, in a class test twelve questions are given. तो हम स्टार्टिंग से इसको लिख लेते हैं। टोटल क्वेश्चंस कितने हैं, twelve. Then six marks are given for each correct answer, यानी कि ईच वन करेक्ट आंसर के लिए कितने मार्क्स मिलते हैं, सिक्स, ठीक है। And minus three marks are given for each wrong answer, one wrong answer के लिए कितने मिलते हैं, माइनस थ्री। एक क्वेश्चन अगर आपका सही होता है तो छह नंबर उसके मिल जाते हैं, अगर आपका एक क्वेश्चन गलत हो जाता है तो तीन नंबर कट जाते हैं, ठीक है। And which questions are not done, zero is given, ठीक है। तो अगर कोई क्वेश्चन नहीं किया तो अनअटेम्प्ट क्वेश्चन है, उसके जीरो मार्क्स मिलेंगे, ना पॉजिटिव ना नेगेटिव। लेकिन रामा ने कितने क्वेश्चंस किए, रामा ने छह क्वेश्चंस तो करेक्ट किए और छह क्वेश्चंस ही रॉन्ग किए, ठीक है। छह क्वेश्चंस जिसने करेक्ट किए, छह क्वेश्चंस जिसने रॉन्ग किए, तो इसको कितने मार्क्स मिलेंगे। अब देखिए एक क्वेश्चन करेक्ट के छह हैं, तो अगर सिक्स क्वेश्चंस करेक्ट किए तो ये कितने हो जाएंगे, six into six thirty six, simple. अगर छह क्वेश्चंस रॉन्ग हैं तो क्या करेंगे हम, six multiply by minus three, यानी कि माइनस एटीन हो जाएंगे मार्क्स इसके। तो टोटल मार्क्स कितने मिले इसको, thirty six minus eighteen, thirty six में से एटीन मार्क्स माइनस कर देंगे तो कितना आ गया है हमारे पास, एटीन मार्क्स, यानी कि ऑप्शन सी क्या है, करेक्ट आंसर। क्लियर है ये। Next question, The difference of largest and smallest of given numbers, आपको देखिए चार नंबर दिए हैं, thirteen by hundred, five by four, nine by twenty and twenty one by twenty five. अब इन्होंने पूछा कि जो सबसे बड़ा नंबर है और सबसे छोटा नंबर है उसमें से डिफरेंस फाइंड आउट कीजिए। तो बड़ा और छोटा नंबर फाइंड आउट करने के लिए हमें पहले इनका जो डिनोमिनेटर है वो सेम करना पड़ेगा, तभी हम इनको एक फॉर्म में लेकर आ सकते हैं। तो सबसे पहले एलसीएम फाइंड आउट करते हैं। एलसीएम इसका रहेगा हंड्रेड, तो अगर यहाँ पर हम फोर की जगह नीचे हंड्रेड लेकर आए, फोर मल्टीप्लाई बाय किसके साथ किया हमने, ट्वेंटी फाइव के साथ, तो ट्वेंटी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे वन ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव ज़ा हंड्रेड, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव। देखिए फाइव को ऊपर भी मल्टीप्लाई कर दिया, नीचे भी मल्टीप्लाई कर दिया, नीचे हंड्रेड बन गया, ऊपर कितना बन गया फोर्टी फाइव। तो ये सिमिलर फ्रैक्शन हम बना रहे हैं जिसका डिनोमिनेटर सेम है। ट्वेंटी फाइव को फोर से मल्टीप्लाई किया, सिमिलरली ऊपर ट्वेंटी वन को फोर से मल्टीप्लाई कर दिया, ये हमारे पास फ्रैक्शन बन गए। अब देखिए सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, ये वाला, और सबसे छोटा नंबर कौन सा है, ये वाला। क्लियर? तो इसमें से हमने इसको माइनस करना है, तो सिंपल हम क्या कर देंगे, one twenty five minus thirteen upon hundred, ये आ जाएगा हमारे पास, यानी कि one one two divided by hundred, दो जीरोस हैं तो दो प्लेसेस छोड़कर हमारा डेसिमल लग जाएगा वन पॉइंट वन टू। ये आगे हम फ्रैक्शंस का चैप्टर डिस्कस करेंगे, वहां पर आपको ज़्यादा क्लैरिफाई हो जाएगा। तो वन पॉइंट वन टू इसका आंसर है, that is option B. Clear हो गई ये चीज़? ये क्वेश्चंस आप लोगों को क्लियर हैं फ्रेंड्स, तो मुझे कमेंट में यस लिखकर बताइए। और अब हम देखते हैं जो हमने होमवर्क असाइन किया था आप लोगों को, वो क्वेश्चंस क्या हैं, उनके आंसर्स डिस्कस करते हैं। अब हमें फर्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, एचसीएफ दिया हुआ है इलेवन, एलसीएम दिया हुआ है हमें सिक्स नाइन्टी थ्री और एक नंबर हमको दिया हुआ है सेवेंटी सेवन। हमने दूसरा नंबर फाइंड आउट करना है। Product of LCM and HCF is equal to product of two numbers. तो एन क्या आ जाएगा, हम इधर divide by seventy seven is equal to N, ये जाएगा सेवन पर सेवन नाइन्टी नाइन, तो नंबर हमारे पास क्या आ गया ninety nine, that is option C. Clear? Second question देखिए, set of rational number is a subset of, rational number के क्या होते हैं, P over Q where Q is not is equal to zero. तो इंटीजर्स तो नहीं हो सकते हैं क्योंकि इंटीजर्स क्या होते हैं, होल नंबर्स, पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो। इरेशनल नंबर भी नहीं होंगे, तो ये क्या है, option C, that is real numbers. Real numbers क्या होते हैं, चाहे वो पॉइंट्स में हो, होल नंबर्स हो या फिर डेसिमल नंबर्स हो, लेकिन वो नंबर एग्जिस्ट करता हो, ठीक है, तो वो क्या होते हैं, रियल नंबर्स। तो रैशनल नंबर रियल नंबर्स का सबसेट है, यानी कि उसके अंडर आता है।
क्लियर हो गई ये चीज़। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, two numbers are in the ratio fifteen is to eleven. Fifteen is to eleven की रेशो में दो नंबर्स दिए हुए हैं और हमें एच सी एफ दिया है थर्टीन, तो हमने फाइंड आउट करना है नंबर्स क्या हैं। अब देखिए H C F multiply by H, L C M हमें पता है कि क्या होता है, गिवन नंबर्स, लेकिन ये हमें नंबर नहीं दिए, नंबर्स की रेशो दी है। अब जो एच सी एफ है हमें पता है ये फैक्टर होता है इसका, ठीक है, तो, अ, ये नंबर्स क्या होंगे, fifteen multiply by thirteen comma eleven multiply by thirteen. तो इसको आप सॉल्व करेंगे, आपके पास क्या आएगा, one ninety five and one forty three. So option D क्या है, correct answer of question number three, ठीक है, option D. Then smallest question four, smallest odd number, सबसे छोटा ऑड नंबर कौन सा होता है, वन, यानी कि ऑप्शन है। बिल्कुल सिंपल, लेकिन देखिए सिंपल क्वेश्चंस भी टेट के पेपर में आए हुए हैं। Then question number five, the sum of greatest and smallest number of three digit is. अब थ्री डिजिट, तीन डिजिट का सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा, हंड्रेड। अगर इसमें प्लस वन भी कर देना वन जीरो वन बन जाएगा, इससे एक छोटा कर दें, ये क्या होगा, लार्जेस्ट टू डिजिट नंबर। ये क्या है, smallest two digit number, three digit number, और लार्जेस्ट थ्री डिजिट नंबर क्या होगा, ट्रिपल नाइन। अब इन दोनों को कर दीजिए ऐड, तो क्या आ गया हमारे पास, one zero nine nine. So option A क्या है, करेक्ट आंसर। क्लियर हो गए, आई होप ये आप लोगों ने बिल्कुल सही से सॉल्व किए होंगे। So friends, in the next session we will continue with the next topic. और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल रही हो तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। See you in the next video, till then keep watching friends.